तो हलो गाइस वैलकम टू मैं चैनल तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने टेलिग्राम अकाउंट को पर्मानेंटली डिलीट कर सकते हो तो आई ये इस वीडियो को शुरू करते हैं तो guys telegram account को delete करने के लिए आपको सबसे पहले अपने mobile में telegram app को open कर लेना है तो telegram app को आप जैसे ही open करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा interface open हो जाएगा तो देखें guys अब आपको यहाँ पर क्या करना है आपको बिल्कुल उपर की तरफ left side पर 3 lines दिखरी होगी तो आपको यहाँ पर 3 lines पर click कर लेना है तो guys 3 lines पर आप जैसे ही click करोगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ options आ जाएंगे तो guys आपको यहाँ पर नीचे की तरफ यह option दिख रहा होगा settings तो आपको यहाँ पर settings पर click कर लेना है तो guys settings पे आप जैसे ही click करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा page open हो जाएगा तो देखिए इस page पे आपको क्या करना है आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आजाना है तो जैसे आप यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे तो बिल्कुल नीचे की तरफ ही आपको एक option दिख जाएगा telegram FAQ तो guys आपको यहाँ पर telegram FAQ पे click कर लेना है तो telegram FAQ पे आप जैसे ही click करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा page open हो जाएगा तो देखिए इस page पे आपको क्या करना है इस page पे आपको नीचे की तरफ scroll कर लेना है तो जैसे आप इस page पे नीचे की तरफ scroll करोगे तो guys नीचे की तरफ ही आपको एक option दिख जाएगा your account तो देखिए your account के नीचे ही आपको एक option दिख रहा होगा delete your telegram account तो telegram account को permanently delete करने के लिए आपको यहाँ पर delete your telegram account पे क्लिक कर लेना है तो guys delete your telegram account पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा page open हो जाएगा तो देखिए यहाँ पर आपको बिल्कुल उपर की तरफ ही एक caution दिख रहा होगा How do I delete my account? तो बिल्कुल इस caution के नीचे ही आपको blue color में एक option दिख रहा होगा Deactivation page तो guys telegram account को permanently delete करने के लिए आपको यहाँ पर deactivation page पे क्लिक कर लेना है तो देखिए deactivation page पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा page open हो जाएगा तो guys इस page पे आपको नीचे की तरफ यह option दिख रहा होगा Your phone number तो guys यहाँ पर आपको अपना phone number country code के साथ डाल देना है तो guys आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपको जपना phone number है वो country code के साथ ही डालना है तो अगर तो आप अपना phone number बिना country code के डालोगे तो आपके telegram account में वो code नहीं receive होगा जिसे आपका telegram account permanently delete होगा तो guys जैसे कि इंडिया का country code है plus 91 तो आपको जपना phone number डालना है वो plus 91 के बाद ही डालना है तो phone number डालने के बाद आपको नीचे ही next का option दिख रहा होगा तो आपको यहाँ पर next पे click कर लेना है तो guys next पे आप जैसे ही click करोगे तो आपके telegram app में एक code आएगा तो guys मैं आपको यहाँ पर बता दूँ code का जो message है वो आपके telegram app में ही आएगा आपके phone में नहीं आएगा तो अब आपको यहाँ से इस message को open कर लेना है तो जैसे ही आप इस message को open करोगे तो आपको यहाँ पर show होगा this is your login code तो आपको इस code को यहाँ से copy कर लेना है तो guys code को copy करने के बाद आपको इस code को यहाँ पर डाल देना है तो confirmation code paste करने के बाद आपको नीचे ही एक option दिख रहा होगा sign in तो आपको यहाँ पर sign in पर click कर लेना है तो sign in पे आप जैसे ही click करोगे तो आपके सामने एक page आ जाएगा delete your account तो guys आपको यहाँ पर बिल्कुल नीचे की तरफी blue color में एक option दिख रहा होगा delete my account तो आपको यहाँ पर delete my account पे click कर लेना है तो guys जैसे ही आप yes delete my account पे click करोगे तो आपके सामने एक message आ जाएगा your account was successfully deleted from our system तो guys आपका जो telegram account है वो यहाँ से permanently delete हो जाएगा तो guys यही था telegram account को delete करने का simple सा process तो अगर आपको यह video पसंद आई तो इस video को like कर देना, channel subscribe कर लेना तो मिलते हैं अगली video में